को जरा ध्यान से देखिएगा। पक्सीनिया <coughs> ये भी बेसिडियोमाइसिटीज का मेंबर है। अब इसके बारे में जितनी बातें हम बताएँगे ना उसको बहुत ध्यान से सुनिए, बहुत ध्यान से इसको समझ रहा है, ठीक है। पक्सीनिया को हम लोग वीट रस्ट कहते हैं, ये तो पता है, गेहूँ वीट रस्ट कहते हैं इसको, ठीक है, या स्टेम रस्ट भी कहते हैं। बहुत सारी स्पीसीज भी हमने पढ़ाई है, अभी हमने नाम भी बताया था सारी स्पीसीज का। Puccinia graminis tritici बहुत कॉमन है और केसी मेहता ने इस पे अपना वर्क करा था, ये हमने आपको बताया था। रस्ट साइकिल को इन्होंने ऑब्जर्व करा था। मेंबर ऑफ बेसिडियोमाइसिटीज है, ये बेसिडियोमाइसिटीज का मेंबर है, ये हमें पता है। पक्सीनिया की स्पीसीज हेट्रोसियस भी होती हैं और ऑटोसियस भी होती हैं। हेट्रोसियस का मतलब ये है कि ये अपनी लाइफ साइकिल एक से ज्यादा होस्ट में कंप्लीट करते हैं, ठीक है। मतलब पक्सीनिया की कुछ स्पीसीज हेट्रोसियस हैं, मतलब वो अपनी लाइफ साइकिल एक से ज्यादा होस्ट में कंप्लीट करते हैं, इसको हम कहते हैं हेट्रोसियस। जैसे Puccinia graminis tritici, very very IMP, हमें यही पढ़ना है। और बहुत सारी इसकी स्पीसीज ऑटोसियस भी होती है। ऑटोसियस का मतलब जब ये अपनी लाइफ साइकिल केवल एक होस्ट में कंप्लीट करे तो इसको हम ऑटोसियस कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑटोसियस कहते हैं। इतनी बात समझ ली। उसके बाद आगे चले, उसके बाद आगे चलते हैं। Host of Puccinia graminis tritici. Puccinia graminis tritici के कौन कौन से होस्ट होते हैं? तो इसके दो होस्ट है, एक प्राइमरी होस्ट, एक सेकेंडरी होस्ट, ठीक। प्राइमरी होस्ट एक मोनोकॉट है जिसको हम वीट कहते हैं, और सेकेंडरी होस्ट एक डाइकॉट है जिसको हम बारबरी कहते हैं। क्या कहते हैं? बारबरी, ठीक। वीट का नाम क्या है? ट्रिटिकम एस्टिवम है, और बारबरी बारबरिस वल्गैरिस है। इतनी बात सबको समझ आ गई। तो इसके दो होस्ट हैं, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। लाइफ साइकिल को इसके हम मैक्रोसाइक्लिक कहते हैं। मैक्रोसाइक्लिक का मतलब बहुत सारे स्पोर्स बनते हैं इसकी लाइफ साइकिल में, बहुत सारे स्पोर्स बनते हैं इसकी लाइफ साइकिल में, इसलिए इसको हम मैक्रोसाइक्लिक लाइफ साइकिल कहते हैं। इसका लाइफ साइकिल क्या कहते हैं? मैक्रोसाइक्लिक कहते हैं, ठीक। आगे चलें, देखिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसका स्पर्मेटाइजेशन है, वेरी वेरी आईएमपी। स्पर्मेटाइजेशन पढ़ाया है हमने। जो स्पर्मेशिया होते हैं वो नॉन मोटाइल मेल गैमेट होते हैं। कैसे होते हैं? नॉन मोटाइल मेल गैमेट को स्पर्मेशिया कहते हैं, ठीक है। जरा ध्यान से देखते हैं इसके स्पोर्स कौन कौन से, सीक्वेंस यही होना चाहिए, यूरिडोस्पोर्स, टेल्यूटोस्पोर्स, बेसिडियोस्पोर्स, पिक्नीडियोस्पोर्स और aeciospores. The sequence of spores ये यही होना चाहिए, uredospores, teleutospores, basidiospores, pycnidiospores, aeciospores. अब देखिए यूरिडोस्पोर्स कैसा है, जरा ध्यान से देखते हैं इसको सारे के। पहला क्वेश्चन पक्सीनिया से जितने सारे क्वेश्चंस आते हैं, हम बार-बार यही कह रहे हैं कि आप कोई बुक नहीं पढ़ना, बुक पढ़ोगे ना, हमने इसको इतने सिंपल तरीके से आपको पूरा इसका लाइफ साइकिल पढ़ा दिया है और आपको अच्छे से समझ भी आ जाएगी, पूरी लाइफ साइकिल इसकी है, पूरी लाइफ साइकिल। लेकिन जब आप बुक पढ़ने जाओगे आप कंफ्यूज हो जाओगे, आपके क्वेश्चंस भी नहीं लग पाएंगे, बुक पढ़ने के बाद आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर नहीं होंगे। हंड्रेड परसेंट गारंटी है हमारी, और ये पढ़ने के बाद हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन लग जाएंगे। तो प्लीज बुक को रेफर नहीं करना, बुक नहीं पढ़ना इस वक्त। जितना हमारे काम भर की चीजें हैं वो हमने देख लिया, एक बार हम देख लेते हैं, हमें समझ आ जाता है कि हमें किस तरीके से पढ़ाना है और कैसे आप समझ पाओगे, ठीक है। तो एक बहुत सिंपल तरीके से हमने यहाँ पे समझाया हुआ है, आप उसको देखना। पहला क्वेश्चन आपसे पक्सीनिया हेट्रोसियस है कि ऑटोसियस है, यही पूछा जाता है, ठीक है। इसकी लाइफ साइकिल कैसी है, इसके, इसके प्राइमरी होस्ट क्या है, सेकेंडरी होस्ट क्या है, और इसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसके जो स्पोर्स का सीक्वेंस है वो क्या है, ठीक है। फिर स्पोर्स के बारे में आपसे पूछा जाता है। देखिए ये है, देखिए ये पांच स्पोर में पहला हमने आपको, पहला स्पोर हमने ये बताया है यूरिडोस्पोर, ये ऐसा होता है, हमने बनाया है, देखिए ध्यान से, यूरिडोस्पोर ऐसा होता है और यूरिडोस्पोर में ये ए, ये कैसा है, यूनिसेल्ड डाइकैरियोटिक, एक सेल में दो न्यूक्लियस, वेरी वेरी आईएमपी। पहला क्वेश्चन ये यूनिसेल्ड डाइकैरियोटिक, यूनिसेल्ड बाइन्यूक्लिएट, बाइन्यूक्लिएट भी कह सकते हो, ठीक। फिर उसके बाद दूसरा स्पोर है टेल्यूटोस्पोर, मतलब यूरिडोस्पोर जर्मिनेट करके फिर टेल्यूटोस्पोर बनाता है। तो टेल्यूटोस्पोर कैसा है, टेल्यूटोस्पोर है ऐसा, जरा ध्यान से देखिएगा, टेल्यूटोस्पोर है ऐसा, ऐसा मतलब ये यूनि बाई सेल्ड है, बाई सेल्ड बाईन्यूक्लिएट या dikaryotic, bicelled dikaryotic, very very IMP बता रहे हैं, सारे टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में। Each and every line can be framed in form of question, ठीक है, तो याद रखना। फिर बेसिडियोस्पोर, बेसिडियोस्पोर यूनिसेल्ड यूनिन्यूक्लिएट है, यूनिसेल्ड यूनिन्यूक्लिएट है, ठीक है, यूनिसेल्ड यूनिन्यूक्लिएट है। पिक्निडियोस्पोर यूनिसेल्ड यूनिन्यूक्लिएट है, इस तरीके का स्पोर। और उसके बाद एसियोस्पोर्स यूनिसेल्ड बाइन्यूक्लिएट है, यूनिसेल्ड बाइन्यूक्लिएट है, <clears throat> ठीक है। अब जरा ध्यान से देखना, जब हमने आपको स्पोर्स पढ़ाया था, याद करो हमने exospores, endospores, aplanospores, planospores, mitospores, meiospores, वहीं पे हमने एक डाइकैरियोटिक स्पोर्स भी पढ़ाया था, याद आ रहा है कि नहीं? बट बताया था ना एक्सोस्पोर्स क्या क्या है, क्या क्या है एक्सोस्पोर्स, कोनिडिया है, बेसिडियोस्पोर्स है, उडिया है। एंडोस्पोर्स क्या क्या है बताओ, स्पोरेंजियोस्पोर्स है, जूस्पोर्स है, क्लेमाइडोस्पोर्स है और, और, और एस्कोस्पोर्स है, ठीक है। प्लानोस्पोर्स में क्या क्या था, केवल जूस्पोर्स प्लानोस्पोर है, मतलब जो मोटाइल है, ठीक है ना। माइटोस्पोर्स जितने भी एसेक्सुअल स्पोर है माइटोस्पोर है, मियोस्पोर्स जितने भी सेक्सुअल स्पोर है मियोस्पोर है। वहीं पे हमने आपको बताया था एक क्या, Dikaryotic spore, dikaryotic spore में हमने यूरिडोस्पोर, टेलिटोस्पोर, एसियोस्पोर्स पढ़ा था। यूरिडोस्पोर, टेलिटोस्पोर, एसियोस्पोर। आपसे पूछा जाएगा कि पाँच स्पोर्स में से कौन डाइकैरियोटिक है, तो एक, दो, तीन, uredospore, teleutospores, aeciospores, uredospore, teleutospore, aeciospore याद हो जाना चाहिए। कौन बाई सेल्ड है? एक। कौन यूनिन्यूक्लिएट है? दो। Out of five how many spores are uninucleate? Two. Out of five spores how many spores are binucleate? तीन। Out of five spores how many spores are bicelled? One, है ना? इतनी बात समझ आ रही है। फिर देखिए अगला क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा जाता है कि इन पाँचों स्पोर्स में से दो स्पोर्स आपके वीट की पत्तियों पे मिलते हैं। कौन कौन? यूरोडोस्पोर्स और टेलिटोस्पोर्स। दो स्पोर्स आपके बारबरी की पत्तियों पे मिलते हैं, कौन कौन? पिक्निडोस्पोर और एसियोस्पोर्स। और एक स्पोर जो आपका बेसिडियोस्पोर है वो सॉइल में मिलता है। मतलब जब गेहूँ कटाई के बाद गेहूँ की दवाई होती है गाँव में, देखा होगा आप लोगों ने, तो जो भूसा होता है, भूसा उसमें मिलता है, वो सॉइल में मिल जाता है और सॉइल उससे सॉइल में आ जाता है और फिर ये बारबरी की लीफ को इन्फेक्ट करता है। बात समझ आ रही है? अब आपसे पूछा जाता है तीसरे तरीके, मतलब अगले तरीका का क्वेश्चन ये होता है कि कौन सा स्पोर जो है ना वो वीट की पत्तियों को इन्फेक्ट करता है। Which spore is infective stage for wheat and which spore is infective stage for barberry leaf. Okay, तो बताओ, आप यहाँ देख के बता सकते हो कि कौन सा स्पोर वीट को इन्फेक्ट करेगा। ऑब्वियसली एसियोस्पोर जो बारबरी लीफ का अंतिम स्पोर है वही तो इन्फेक्ट करेगा ना किसको, वीट की पत्तियों को। तो aeciospore will be infective stage for the wheat leaf and ये बेसिडियोस्पोर जो सॉइल में है वो इसको इन्फेक्ट करेगा। Basidiospore will be infective stage for the, you can say कौन, किसके लिए, किसके लिए, हाँ बारबरी लीव्स के लिए। लेकिन इसमें कुछ ट्विस्ट है, आगे देखते हैं ट्विस्ट क्या है। देखिए यहाँ पे हमने लिखा है तीन स्पोर बाइन्यूक्लिएट है, मतलब यूरोडोस्पोर, टेलिटोस्पोर और एसियोस्पोर। और उसके बाद हमने लिखा है इनफेक्टिव स्टेज। तो इसका इनफेक्टिव स्टेज क्या है जरा ध्यान से देखिए, for wheat and for barberry, for wheat for barberry. Wheat के लिए देखिए ध्यान से, इन इनिशियल स्टेज जब पत्तियाँ, गेहूँ की पत्तियाँ यंग होती हैं तब उसको एसियोस्पोर इन्फेक्ट करता है। कौन? एसियोस्पोर। लेकिन अगर एसियोस्पोर एग्जाम, अ, में आपके नहीं दिया है ऑप्शन में तो यूरिडोस्पोर भी लगा सकते हैं। क्यों? क्योंकि एसियोस्पोर आगे जर्मिनेट करके यूरिडोस्पोर बनाता है और यूरिडोस्पोर अपने लेटर स्टेज में न, फिर अलग से दूसरी पत्तियों को इन्फेक्ट करता है। तो वीट के लीव के लिए इनफेक्टिव स्टेज दोनों है, एसियोस्पोर्स भी है, यूरिडोस्पोर्स भी है। एसियोस्पोर इन्फेक्ट करता है न्यू लीव्स को और फिर पत्तियाँ तो जैसे न्यू लीव्स होंगी, जैसे ही वीट की पत्तियाँ नहीं होंगी वैसे ही एसियोस्पोर और फिर एसियोस्पोर जनरेट करेगा, तब तक तो पत्तियाँ पुरानी हो जाएँगी, वीट की पत्तियाँ मैच्योर हो जाएँगी और फिर मैच्योर पत्तियों को यूरोडोस्पोर, एसियोस्पोर जनरेट करके यूरोडोस्पोर बनाएगा और यूरोडोस्पोर फिर अगली लीव्स को इन्फेक्ट करेगा। तो वीट की पत्तियों के लिए इनफेक्टिव स्टेज दो हो सकते हैं, क्या क्या? एसियोस्पोर्स भी और यूरोडोस्पोर्स भी। हमने लिखा है इनिशियल स्टेज में यंग लीव्स को एसियोस्पोर और लेटर स्टेज में मैच्योर लीफ को यूरोडोस्पोर इन्फेक्ट करता है और बारबरी की पत्तियों को बेसिडियोस्पोर इन्फेक्ट करता है। यहाँ पे हमने बहुत सिंपल तरीके से एक लाइफ साइकिल बताई है और अब इसको ध्यान से देखना, इसी में हमने बहुत टाइम बिता दिया था और एक शायरी भी सुनाई थी, ठीक है। अच्छा हुआ वो चला गया था, क्या ये आवाज नहीं आ रही थी, ठीक है, अब नहीं सुनाएँगे। अब देखो यहाँ पे इधर देखते हैं, ये हमने बना दिया, एकदम ध्यान से देखना, एक डाइकॉट और एक मोनोकॉट। ये डाइकॉट है, बारबरी, दोनों को साथ में लेके चल रहे हैं, दोनों को साथ में लेके चल रहे हैं, एकदम अच्छा लगेगा, मजा आएगा समझ के, बहुत बस ध्यान से देखना है। ये डाइकॉट है, बारबरी की पत्ती है और ये वीट की पत्ती। कैसे पहचानोगे भाई डाइकॉट है मोनोकॉट है? ऑब्वियसली डाइकॉट में जो वेनेशन होता है वो रेटिकुलेट वेनेशन होता है। What is the meaning of venation? Venation means arrangement of vein and veinlets in leaves. पत्तियों में जो वेन और वेनलेट्स का अरेंजमेंट होता है उसको हम वेनेशन कहते हैं। और डाइकॉट में वेनेशन रेटिकुलेट होता है, जाल लाइक होता है। मोनोकॉट में पैरेलल होता है, मोनोकॉट में पैरेलल होता है, पैरेलल होता है, पैरेलल होता है, ठीक। Am I clear with this? ठीक है, चलिए देखिए यहाँ पे ये वीट है, बारबरी है। <clears throat> ओके, हमने इस बारबरी की पत्ती को किसने इन्फेक्ट किया है? बेसिडियोस्पोर ने इन्फेक्ट किया, हमें पता है बेसिडियो। बस यहाँ से कहानी शुरू करते हैं। कहानी, अब आप कहोगे मैम कहानी शुरू कहाँ से है, तो कहानी शुरू है यहाँ से। देखिए ये बेसिडियोस्पोर कहीं से भटकता भटकता आया सॉइल से और बारबरी की पत्ती को इन्फेक्ट कर दिया, है ना, देख रहे हो, देखिए, ठीक है, ओके। अब देखिए, अब इस पत्ती का हमने काटा सेक्शन। जब हमने सेक्शन काटा तो इसका ये अपर एपिडर्मिस और लोअर एपिडर्मिस, अपर एपिडर्मिस को एडेक्सियल, लोअर एपिडर्मिस को एवैक्सियल, बताया हमने सारी चीजें, याद आ रहा है ना? एडेक्सियल, एवैक्सियल, ये सब पढ़ाया हमने भाई, आप याद करो इसको, ठीक है। और हमने आपको बताया भी था कि मोनोकॉट और डाइकॉट लीफ में अंतर क्या है, कब बताया था? When I was teaching about you can say transportation in plants, तो हमने बताया था वहां पे स्टोमेटा पढ़ा, पढ़ाते टाइम कि दोनों में अंतर, एक तो स्टोमेटा का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, डिस्ट्रीब्यूशन मतलब मोनोकॉट में स्टोमेटा एम्फीस्टोमेटिक टाइप होते हैं, दोनों सरफेस पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। डाइकॉट में हाइपोस्टोमेटिक टाइप होते हैं, लोअर सरफेस पे ज्यादा होता है as compare to upper surface, या you can say in case upper surface पे नहीं भी हो सकता है। दूसरा डिफरेंस हमने एक और बताया था, यहाँ पे इसका मीजोफिल अनडिफरेंशिएटेड होता है। मतलब मीजोफिल क्या है, दोनों के बीच का अपर और लोअर एपिडर्मिस के बीच के स्पेस को ही मीजोफिल कहते हैं पत्तियों के केस में, और मीजोफिल इसका ग्राउंड, ग्राउंड टिश्यू भी कहलाता है। और यहाँ पे मीजोफिल में एक ही तरीके के सेल्स होते हैं, मीजोफिल अनडिफरेंशिएटेड, जबकि डाइकॉट में मीजोफिल डिफरेंशिएटेड होता है, अपर पैलिसेड पैरेन्काइमा और लोअर स्पॉन्जी पैरेन्काइमा। बताया था नहीं बताया था, बताओ आप? बताया था, आपको याद नहीं है ये अलग बात है, ठीक है ना। चलिए देखिए अब क्या होगा। कहानी शुरू हुई बेसिडियोस्पोर्स, जब हमने सेक्शन काटा तो सेक्शन काटने के बाद हमने देखा अभी कुछ नहीं करना है, बेसिडियोस्पोर ने इसको इन्फेक्ट किया, कहानी यहीं छोड़ दीजिए। फिर क्या हुआ अंदर अभी नहीं जाते हैं, ठीक। आखिरी में क्या हुआ, यहाँ पे कुछ माइसीलियम से जर्मिनेट करके एक स्पोर बनाया जिसको हमने एसियोस्पोर्स नाम दिया है। और एसियोस्पोर्स कैसा है भाई, तो एसियोस्पोर है यूनिसेल्ड बाईन्यूक्लिएट, यूनिसेल्ड बाईन्यूक्लिएट। और अब ये एसियोस्पोर स्टोमेटा के थ्रू बाहर आ गए। तो एसियोस्पोर पहली कहानी यहाँ से शुरू हुई है। एसियोस्पोर बारबरी की पत्ती से बाहर आया, ये यूनिसेल्ड डाइकैरियोटिक है। क्या है? यूनिसेल्ड डाइकैरियोटिक है, ठीक। अब इस एसियोस्पोर ने इन्फेक्ट किया गेहूँ की पत्ती को। किसको? गेहूँ की पत्ती को। ध्यान से देखिए, aeciospore will be the infective stage for wheat leaves. गेहूँ की पत्ती को इन्फेक्ट किया और अब क्या होगा जरा ध्यान से देखना है। जब इसने इसको इन्फेक्ट किया और एसियोस्पोर्स कैसा है, बाई न्यूक्लिएट है या डाइकैरियोटिक है, इसने जर्मिनेट किया, इसने जर्मिनेट किया, इसने जर्मिनेट किया, तो इसने क्या बनाया, ध्यान से देखिएगा, एक ऐसे यूनिसेल्ड बाई न्यूक्लिएट स्पोर बनाया, यूनिसेल्ड बाई न्यूक्लिएट स्पोर बनाया जिसको नाम दिया यूरिडोस्पोर। एसियोस्पोर ने गेहूँ की पत्ती में जर्मिनेट करके क्या बनाया, यूनिसेल्ड बाई न्यूक्लिएट स्पोर बनाया जिसको नाम दिया यूरिडोस्पोर। क्या नाम दिया? Uredospore. Am I clear with this? कोई टेंशन नहीं है यहाँ तक। अब ये यूरिडोस्पोर कैसा है, यूनिसेल्ड बाईन्यूक्लिएट या डाइकैरियोटिक, अपने लेटर स्टेज में will infect another wheat leaf, ये अगली वीट लीव को इन्फेक्ट करेगा। तो देखिए ये फिर से हमने गेहूँ की पत्ती ही बनाई है और ये, ये एक स्ट्रेन, ये एक स्ट्रेन यूरिडोस्पोर का, और ये दोनों जर्मिनेट करके, दोनों जर्मिनेट करके एक bicelled, bicelled thick walled bicelled, bicelled spore बनाया, जिसको इस एक के अंदर ये दो न्यूक्लियस, इसके अंदर दो न्यूक्लियस, क्योंकि भाई ये बाईसेल्ड है, बाई डाइकैरियोटिक माइसीलियम है, ठीक है, ये दोनों बाईसेल्ड स्पोर बनाया जिसको टेलिटोस्पोर कहा, bicelled dikaryotic, very very IMP, very very IMP. तो वीट की पत्ती के लिए एसियोस्पोर भी इन्फेक्टिव स्टेज कह सकते हैं और यूरिडोस्पोर भी इन्फेक्टिव स्टेज है। अभी तो आ रही है ना आवाज, ठीक है, अब देखिए आप बताओ हमें, ये दोनों अपोजिट स्ट्रेन के न्यूक्लियस, ये दोनों अपोजिट स्ट्रेन के न्यूक्लियस। अब क्या होगा, यहाँ पे क्लैंप कनेक्शन होगा, very very IMP. Clamp connection का मतलब यहाँ पे भाई क्लैंप कनेक्शन बताया था, दोनों के न्यूक्लियस एक्सचेंज होंगे, क्लैंप कनेक्शन होगा तो इसका एक न्यूक्लियस, ये भाई इस, ये एक टाइप का न्यूक्लियस है, ये एक टाइप का न्यूक्लियस है, ये एक इससे एक्सचेंज हो जाएगा, एक इससे एक्सचेंज हो जाएगा, तो clamp connection, exchange of nucleus of opposite strain, फिर बन जाएगा जाइगोट। क्या बन जाएगा? जाइगोट बन जाएगा। जब जाइगोट बन गया तो अब ये जाइगोटिक मियोसिस होगा, जाइगोटिक मियोसिस इसमें भी, जाइगोटिक मियोसिस इसमें भी, तो यहाँ पे अब एक बाहर बेसिडिया निकलेगा और बन जाएँगे चार चार बेसिडियोस्पोर्स। कितने? चार चार बेसिडियोस्पोर्स बनेंगे एक माइसीलियम से। देखो यहाँ पे चार बेसिडियोस्पोर यहाँ, चार बेसिडियोस्पोर यहाँ बन गया। यही तो चाहिए था हमें, यही तो चाहिए, यही तो, यहीं से तो कहानी शुरू करी थी ना हमने। बेसिडियोस्पोर आ जाएगा सॉइल में और बेसिडियोस्पोर इन्फेक्ट करेगा बारबरी की लीफ को। Am I clear with this? और बेसिडियोस्पोर फिर ये पॉजिटिव स्ट्रेन और नेगेटिव स्ट्रेन वाला बेसिडियोस्पोर जर्मिनेट करेंगे बारबरी की पत्ती में और बनाएँगे पिक्निडियोस्पोर, और पिक्निडियोस्पोर जर्मिनेट करके बनाएँगे एसियोस्पोर्स। क्या बनाएँगे? एसियोस्पोर्स। ठीक है, तो ये पूरी की पूरी इनकी लाइफ साइकिल है। एक अच्छे सीक्वेंस में देखिए, आप अच्छे से इसको समझिए, कुछ भी जरूरत नहीं है, हम बार-बार एक ही बात कह रहे हैं और कितनी बार कह चुके हैं। आपके 100% क्वेश्चंस लगने से मतलब है। और कल हम लोग, कल से परसों इसका लाइव सेशन भी करेंगे और फिर से हमने बताया ना कि लगभग 100 क्वेश्चन का हमने, पता नहीं आप कब बताया, जब माइक चल रही थी तब बताया या नहीं हमें नहीं पता, तो लगभग 100 क्वेश्चन करेंगे फंजाई से फिर से, और एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा, मतलब आप बस इतना समझना कि एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होंगे और उससे ज्यादा क्वेश्चन कहीं से नहीं आएगा। ठीक है, ये इसकी पूरी लाइफ साइकिल है, यहाँ तक कोई टेंशन की बात नहीं है, सब का सब यही है, पूरा इसका पक्सीनिया का लाइफ साइकिल है। ठीक, बारबरी की पत्तियों को बेसिडियोस्पोर्स ने इन्फेक्ट किया है, एनी how हमने एसियोस्पोर मिला, एसियोस्पोर इसको इन्फेक्ट करेगा, ये यूरेडोस्पोर बनाएगा, यूरेडोस्पोर फिर वीट को ही इन्फेक्ट करेगा और वीट से फिर क्लैम्प कनेक्शन होके फिर ये बना, और, और यही teleutospore will give rise to basidiospores. ठीक, टेलिटोस्पोर ही आगे चल के बेसिडियोस्पोर। तो एक सीक्वेंस है भाई, एक सीक्वेंस है, एक सीक्वेंस यही है, यूरोडोस्पोर जनरेट करके टेलिटोस्पोर, टेलिटोस्पोर जनरेट करके बेसिडियोस्पोर, बेसिडियोस्पोर जनरेट करके पिक्निडियोस्पोर, पिक्निडियोस्पोर जनरेट करके एसियोस्पोर, एसियोस्पोर जनरेट करके यूरोडोस्पोर। ठीक हो गया, कहानी यहीं तक थी जो कि हम इतनी देर से पढ़ा रहे थे और पता नहीं था हमें। ठीक है, तो चलिए देखिए <coughs> ये कहानी खत्म। एक बार इसको लाइफ साइकिल आप फिर से देख लीजिए, फिर हम एक आखिरी चीज पढ़ा दें। आज हमने और कुछ पढ़ाना है, हमने आज एल्गी भी शुरू करना था, हमें एल्गी भी शुरू करना था, लेकिन अब तो टाइम बहुत हो रहा है, तो हम बस अब क्या करेंगे, एक अस्टिलागो के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं जहां से क्वेश्चन आता है। कंपैरेटिव स्टडी करनी है अस्टिलागो की, इससे और कुछ नहीं करना अस्टिलागो में, ठीक है। बस इसको देख लीजिए, एक बार देख लीजिए, फिर अस्टिलागो चलते हैं।